अध्यक्ष उपाध्यक्ष उपसरपंच बनाने के लिए पार्षदों और सदस्यों की खरीदी बिक्री का खेल सुरू हो चुका है अब पार्षदों की दोरा पार्टियों में सामिल होने का खंडन किया जा रहा है ऐसा ही मामला नईगड़ी नगर पंचायाच से सामने आया है जहां आमादमी पार्टी के पार्षद छविलाल प्रजापती ने भाजपा में सामिल होने की फैली अफवांहों का खंडन किया है दरसल नगर परषद नईगड़ी में आगामी 6 अगस्त को अध्यक्चिपद के लिए निर्वाचन होना सुरिश्चित किया गया है जिसको लेकर भाजपा, कॉंग्रेस एवं बस्तपा के उम्मीदवार निर्दली पार्षदों को अपने पक्ष में करने के लिए विभिनतरह के हतगंडे अपनाए जा रहे हैं जिसका वह खंडन करते हैं, आम आदमी पार्टी के पार्षद छविलाल प्रजापती ने कहा कि वह आम आदमी पार्टी का सिपाही और अंतिम सांस तक आम आदमी पार्टी का सिपाही रहेगा उसे बिधायक से मिलने के बहाने रीवा ले जाया गया और माला पहराया गया उस समय भी इसका वियोत किया था और आज भी भाजपा में जाने की अफ़वांगों का खंडन करता है भाजपा में सामिल हो गए हैं इस संबंध में आप क्या कहेंगे हम आदमी पार्टी के नेता हूं हम उससे निर्वाचित हुआ हूं हम उसी में हम अपना उसी का सिपाही हूं उसी में रहे कर आपना हम काम करना चाहता हूं हम कोई नहीं जो आया है इस सब गलत है हम इसको हम खंडित करते हैं हम इसके वहम नहीं है हम जहां का सिपाही हम बनाय करता हूं जहां का सिपाही हूं हम वहां रहेंगे वहां पर हम काम करेंगे हम अपने आम आदमी पाल्टी कैर पक्का भगता हूं अब हमारे साथ थोड़ा बहुत जो दोखा धरी हुआ इसको मैं अपने वह से विल्कुल हम आपके उपर यह कह जा रहा है कि आप भाजपा में सामिल हो गए हैं या नहीं हुए हैं असपस्ट सब्दों में कहा रहा हैं ना रहेंगे ना हम कहीं कि कभी हमने आद तक सदस्ता नहीं लिया हुँ अगना ये लिखीत में कोई सदस्ता लिया या जरूर की हैंगा कि हमका खड़ा के माला पहिराय के पोटो हमार लीन गए जो आज बाइरल है यह सब गलत है हम इसको खंडित करते हैं हम जहां के हैं हम हुहां रहेंगे हम मिलके हम अपने ज जनता जनार्दन का हम सेवा कर रचाहता हूं, अब वहीं करेंगे, हम कहीं नहीं जाएंगे.